नमस्कार, हम भारतीय होने के नाते हम एक शब्द बोलते हैं, भारत हमारे भारत महान। और इस शब्द को हमारे हर एक 28 जो राज्य है में भारत वर्ष की और 9 जो केंद्र शासित प्रदेश है उसका एक अहम भूमिका या अहम योगदान के ज़रिए हमारे भारत महान हो रहा है या हमारे भारत जो पश्चिमिया देश है उसको टक्कर देने जा रहे हैं और हमारे भारत एक आगे बढ़ रहा है। और हम आज इस वीडियो के ज़रिए हम एक नॉर्थ ईस्ट का छोटा सा राज्य Assam की थोड़ा सा हम थोड़ा सा कि Assam के बारे में वर्णन करेंगे। और आप लोगों ने Assam कभी नहीं किया होगा तो मैं आ, एक Assam होने के आसामीज होने के नाते या Assam का लड़का होने के नाते आप लोग को Assam जाने के लिए मैं आपको अनुरोध कर रहा हूँ। आप Assam की प्लीज़ एक झलक देख लीजिए इसके साथ। और अभी नेक्स्ट हम चलते हैं कि Assam की जो ब्यूटीफुल 10 जनरल क्वेश्चन आपके लिए लाए हैं और प्लीज़ आप मेरा वीडियो लास्ट तक देखिए और Assam के बारे में आपको डिटेल थोड़ा सा वो सब तो नहीं है लेकिन कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिलेगा। तो सबसे पहले हम पहला जो जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है हमारे हमने लिख के रखा है जो भगवान श्री कृष्ण की मतलब द्वापर युग था उस टाइम की क्वेश्चन है। देखो, द्वापर युग में भगवान कृष्ण और बाणासुर के बीच कहाँ पर भयानक युद्ध हुआ था और उस युद्ध का नाम किस नाम से जाना जाता है? तो द्वापर युग में तो क्या हुआ था, भगवान श्री कृष्ण या विष्णु और भगवान शिव के साथ एक लड़ाई हुआ था या युद्ध हुआ था। उस युद्ध कहाँ पे हुआ था और किस वजह से हुआ था आपको मैं शॉर्ट फॉर्म में बता देता हूँ। उषा अनिरुद्ध और चित्रलेखा की जो कहानी होता है वो कहानी आप में आप पढ़ोगे या किसी में सर्च कर ले, एक बार पढ़ लीजिए, सारे आपको डिटेल मिल जाएगा। अभी हम वीडियो लंबा ना खींचते हुए आपको बताने जा रहा हूँ, ये इसका सही और सटीक जवाब होगा Assam Tezpur में।
Assam, Assam Tezpur, Assam Tezpur. और ये श्री कृष्ण और जो क्या है कि श्री कृष्ण और विष्णु के साथ जो लड़ाई हुआ था, इसीलिए उसको जो इस युद्ध का नाम हरिहर, हरिहर युद्ध, हरिहर युद्ध कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हरि मतलब कृष्ण, हर का मतलब महादेव को कहा जाता है, इसलिए हरिहर युद्ध कहा जाता है। और हम नेक्स्ट दूसरे नंबर में चलते हैं, भारत का प्राकृतिक क्रूड ऑयल या प्राकृतिक रूप से मिलने वाला पेट्रोलियम सबसे पहले कहाँ पाया जाता है? ये Assam के रिलेटेड क्वेश्चन है तो ये Assam में मिलता है। लेकिन आपको एक जानकारी जानकर सुन के बहुत हैरानी होगी कि भारत जब स्वाधीन हुआ था 1947 के 185 साल पहले ही Assam में क्या है कि सबसे पहले क्रूड ऑयल या प्राकृतिक रूप से मिलने वाला पेट्रोलियम खोज किया था। आज से मतलब एक भारत आधा आज़ादी से 185 साल पहले ही Assam में कहाँ पे, डिगबोई में, Assam में कहाँ पे, डिगबोई में सबसे पहले क्या है कि प्राकृतिक रूप से मिलने वाला ऑयल या पेट्रोलियम खोज किया था। और आपको जानकारी हैरानी होगी कि हमारे जो भारतवर्ष है क्या है कि 100 कितना साल पुराने हैं, 185 साल पुराने ही Assam में क्या हुआ था, ये जो पेट्रोलियम खोज किया था वो कितना में किया था, 1837 में, किसके द्वारा, सेना के द्वारा। अभी हम नेक्स्ट तीसरे नंबर में चलते हैं, एशिया के सबसे बड़े नदी द्वीप का नाम। हमारे जो Assam में जो ब्रह्मपुत्र नदी है उसमें एशिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप क्या है Assam में देखने के लिए मिलेगा। आप कभी भी Assam घूमने जाइए तो प्लीज़ मेरा रिक्वेस्ट है, आप Assam की जो ब्रह्मपुत्र के नदी बीच में जो नदी एशिया के सबसे बड़ा नदी द्वीप है उसमें जाइए और उसका नाम क्या है, माजुली, Assam majuli। और हम नेक्स्ट अभी नेक्स्ट चलते हैं। और मेरे वीडियो में आप नए हो तो मेरा वीडियो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और मैं हर संडे को आपके लिए एक इंटरेस्टिंग GK वाला क्वेश्चन और आंसर आपके लिए लाता हूँ। आज हम एक नॉर्थ ईस्ट के छोटा सा राज्य Assam के ऊपर एक GK 10 क्वेश्चन बनाए हैं। ऐसे तो बहुत सारे क्वेश्चन हैं, तो हम मेनली 10 क्वेश्चन आपके लिए लाए हैं। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। देखो एक सींग वाला राइनो दुनिया में कहाँ पाया जाता है? राइनो को हिंदी में गेंडा कहता है। तो एक सींग वाला जो राइनो है, दुनिया में दो जगह ही राइनो पाया जाता है या गेंडा पाया जाता है। एक हो गया अफ्रीका में, दूसरा हमारे भारत में। और कहाँ पे मिलता है? वो मिलता है Assam की एक, Assam में एक राष्ट्रीय उद्यान है जिसका नाम है kaziranga. Assam की kaziranga में क्या मिलता है? एक सींग वाला राइनो पाया जाता है। ये कहाँ है कि दुनिया में क्या है कि ये दुनिया में सिर्फ क्या है कि एक ही जगह मिलता है, वो है Assam kaziranga में। भारत में रॉ सिल्क, हम पांचवें नंबर में चलते हैं। भारत में रॉ सिल्क तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? आपको जानकारी मतलब जानकर बहुत आसानी होगा, क्योंकि हमारे भारतवर्ष में जितना भी सिल्क उत्पादन होता है, सबसे पहले, सबसे पहला नंबर है कर्नाटका की, दूसरा नंबर आंध्र प्रदेश और तीसरा नंबर हमारे Assam. और Assam में एक खुआलकसी करके नाम है, वो पूरा फेमस है। आप कभी भी जाओगे वो सिल्क कपड़े के लिए बहुत फेमस है, वहाँ पे जाके आप विजिट भी कर सकते हो। तो ये क्या है, इसका आंसर होगा Assam. और Assam में क्या है कि भारत का तीसरा सिल्क मतलब सबसे ज़्यादा उत्पादक राज्य है। और वो किस जगह की है? गुवाहाटी के आसपास एक हुआलकुसी करके नाम है वहाँ पे। अभी हम चौथे नंबर में हम चलते हैं। भारत
भारत का पहला महिला एथलेटिक्स चैंपियन जो एक महीने में पांच गोल्ड मेडल जीता था। और आपको ये पता होगा कि भारत Assam का एक छोटा सा राज्य में रहने वाली हिमा दास, हिमा दास के बारे में आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको जा, जाना होगा। वो ऐसा एक एथलेटिक्स थे जो सिर्फ एक महीने में क्या है पांच गोल्ड मेडल जीता था। इसका सही और सटीक जवाब क्या होगा? हिमा दास, हिमा, हिमा दास। और नेक्स्ट चलते हैं सातवें नंबर में, किस भारतीय उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश ने 500 साल पुराने अयोध्या राम मंदिर विवाद सुलझाया था? तो
वो Assam का डिब्रूगढ़ में रहने वाला क्या है, justice ranjan Gogoi थे। justice ranjan, ranjan Gogoi, justice
ranjan Gogoi. ठीक है, अभी आठ नंबर में चलते हैं। भारत में चाय का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर कौन सा राज्य है? ये सवाल आपको हर किसी को पता होगा, लेकिन आपको बता दूं भारत का जो हमारे जो Assam है, Assam में एक साल में कितना मतलब किलो उत्पादन करते हैं चाय का, वो क्या है, भारत, भारत में चाय का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर कौन सा राज्य है? ये हो गया सही जवाब Assam हो गया। और लेकिन एक साल में Assam में कितना होता है, दो सौ सैंतालीस मिलियन किलोटन, किलोटन्स। ठीक है, यानी नौ नंबर में 2007 में Guinness, Guinness book of world record में 10 कौन सा मिर्च दुनिया का सबसे गर्म मिर्च का नाम पर दर्ज है? 2000 क्या है, 2007 में भारत का ऐसा एक मिर्च जो world record Guinness book of world record में दर्ज हुआ था, वो कोई नहीं था, वो Assam राज्य की एक मिर्च मिलता है उसमें कि उसका नाम है भूत जलोकिया आसामी में, और हिंदी में उसका नाम है bhut mich। ठीक है, उसका कहाँ पे पाया जाता है, वो ज़्यादातर Assam में, Assam में उस मिर्च का नाम है bhut mich, मिर्च। इसको आसामी में भूत जलोकिया। और इसके अलावा Assam के जितना आसपास की जितना नॉर्थ ईस्ट एरिया में वहाँ पे भी पाया जाता है। और प्लीज़ आप जब भी Assam विजिट करोगे या Assam जाओगे, ये मिर्च खाने की कोशिश करना। आप उसके मतलब क्यों गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में उसका नाम दर्ज हुआ होगा, आपको एक बार पता लग जाएगा उसके बारे में। ठीक है, इसको Assam के अलावा कहाँ कहाँ पाया जाता है? इसको Assam के अलावा मणिपुर, ठीक है, मेघालय, नागालैंड, जो नॉर्थ ईस्ट के हिस्सा है आसपास सभी जगहों में लगभग इसको मिलता है। ठीक है, अभी लास्ट दसवें नंबर पॉइंट में जाते हैं। 2016 में किस आर्टिस्ट ने world first Red Bull world deadliest artist championship जीता था? रेड बुल जो ड्रिंक एनर्जी ड्रिंक कंपनी ने वर्ल्ड के लगभग तैंतीस हजार आर्टिस्ट को बुला के एक कंपटीशन किया था। उसमें भारत का एक मतलब हमारे Assam का एक लड़का क्या है कि उसमें चैंपियन चैंपियनशिप को अपने नाम पे हासिल किया था और उसका नाम है शांतनु हजारिका। वो कहाँ, Assam गुवाहाटी में रहने वाला शांतनु हजारिका, शांतनु
हजारिका हजारिका। और शांतनु हजारिका का जो भी उसकी जो भी मतलब जो भी वो आर्ट करता है, जो भी उसने डिजिटल आर्टिस्ट बनाता है, एनएफटी प्लेटफॉर्म में वर्ल्ड रिकॉर्ड से उसका जो भी पेंटिंग है सैंतीस सेकेंड में उसका एनएफटी प्लेटफॉर्म में उसका क्या है कि जो भी ड्राइंग है उसका क्या है सेल हुआ है। तो I hope आपको ये वीडियो देख के बहुत अच्छा लगा होगा। मेरा वीडियो आप नए हो तो प्लीज़ मेरा वीडियो सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्त। वीडियो मेरा देख रहे हो आप Assam जाए घूमने के लिए और, और ये ये जगह में विजिट कीजिए। और भी बहुत कुछ मतलब Assam में है, मैं इस वीडियो के ज़रिए सारे कवर नहीं कर पाया हूँ, फिर भी आपको मैं थोड़ा सा Assam के बारे में, Assam की हिस्ट्री के बारे में और Assam की मतलब जो भी भारत के योगदान के बारे में आपको बताया हूँ। और आज के लिए इतना ही।